सो हाय एवरीवन, स्वागत है आप सभी आंगनबाड़ी बहनों का पोषण ट्रैकर ऐप की एक नई वीडियो में। मैं रितेश कुमार। तो जैसा कि पोषण ट्रैकर ऐप में आप सभी को एक समस्या देखने को मिल सकती है, जैसे कि आप सभी लोग 14.2 का जो नया वाला अपडेट आया हुआ था, अगर आप लोग इस अपडेट को कर चुके होंगे तो आप सभी को पता होगा कि जितने भी बच्चे पहले से रजिस्टर्ड हैं उन बच्चों के माता या पिता के आधार से आप लोग उनका आधार वेरीफाई आसानी से कर ले रहे थे। लेकिन यहाँ पे आप लोगों को एक समस्या देखने को मिल सकती है कि उन बच्चों का आधार वेरीफाई करने का जो ऑप्शन है वो अब काम नहीं कर रहा है, यानी कि कुछ प्रॉब्लम के चलते यहाँ पे आधार वेरीफाई नहीं हो पा रहा है। चलिए इस वीडियो में पूरी जानकारी समझेंगे और किस प्रकार से ये प्रॉब्लम ठीक होगी, कब तक ठीक होगी, सभी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। तो इस वीडियो को आप लोग एंड तक जरूर देख लीजिएगा। और अगर आप सभी आंगनबाड़ी बहनों को आज की ये वीडियो पसंद आती है तो इस वीडियो को आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो नीचे रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाकर आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, ताकि आप लोगों को इसी प्रकार के नए नए कंटेंट देखने को मिलेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज की ये वीडियो। तो देखिए, पोषण ट्रैकर ऐप में जो पहले से रजिस्टर्ड बच्चे हैं उन बच्चों का आधार आप लोग उनके माता या पिता के आधार से कर रहे थे, तो यहाँ पे आपको एक प्रॉब्लम देखने को मिल सकती है। जैसा कि हम आपको यहाँ पे आधार वेरीफाई करके दिखाने वाले हैं कि किस प्रकार से यहाँ पे प्रॉब्लम आ रही है। देखिए, सबसे पहले हम यहाँ पे छः माह से तीन साल वाले बच्चे की कैटेगरी को ओपन किए हैं। ओपन करने के बाद यहाँ पे अभिराज कुमार जिस बच्चे का नाम है उसके साइड में यहाँ पे थ्री डॉट का ऑप्शन है, तो इस पर हम लोग क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद यहाँ पे प्रोफाइल अपडेट में आ जाएंगे, जहाँ पर उस बच्चे के माता या पिता के आधार को हम लोग डालेंगे और यहाँ पे वेरीफाई करेंगे। जैसे कि यहाँ पे एक नया पेज खुल के ओपन हो चुका है। यहाँ पे इस बच्चे का आधार कार्ड नहीं है तो यहाँ पे इस ऑप्शन को छोड़ देंगे और यहाँ पे जो child does not have Aadhaar का ऑप्शन दिया गया है इस पे हमको हाँ वाले पे क्लिक कर देना है। जैसे ही हम यहाँ पे हाँ वाले पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे उस बच्चे का आधार का ऑप्शन बंद हो जाएगा और यहाँ पे नीचे मदर का यानी उसके माता का आधार का ऑप्शन खुल के आ जाएगा। मान लीजिए कि अगर बच्चे के माता का भी आधार नहीं है तो यहाँ पे नीचे में दिया गया है mother does not have Aadhaar, तो फिर से हमको यहाँ पे हाँ वाले पे क्लिक करेंगे तो जो पिता या गार्जियन है उनके आधार कार्ड से यहाँ पे वेरीफाई कर सकते हैं। चलिए हम यहाँ पे उस बच्चे के माता का जो आधार नंबर है उसको डाल के यहाँ पे आपको वेरीफाई करके दिखाने वाले हैं कि यहाँ पे क्या प्रॉब्लम आ रही है। तो जैसा कि हमने यहाँ पे उस बच्चे के माता का आधार नंबर डाल दिया है, यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ भी डाल दिया है। आपको यहाँ पे एक चीज़ का भी ध्यान रखना पड़ेगा कि जिस प्रकार से आधार कार्ड पे उस बच्चे के माता का आधार नंबर दिया रहेगा उसी प्रकार से आपको यहाँ पे डालना है और यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ भी आपको आधार कार्ड पे ही देख के उसी डेट ऑफ बर्थ को यहाँ पे डालना है। उसके बाद यहाँ पे नीचे आएंगे और आपको एक बात का और भी ध्यान रखना है कि आपने उस बच्चे के माता का जो नाम लिखा है यहाँ पे तो आधार कार्ड में ये नाम मैच होना चाहिए, तभी आपका आधार वेरीफाई जो है वो कंप्लीट हो पाएगा। तो इस प्रकार से आप लोग आधार कार्ड से मिला के यहाँ पे डिटेल्स भरिएगा। तो हमने यहाँ पे उस बच्चे के माता का आधार नंबर डाल दिया है और यहाँ पे हम नीचे आएंगे। नीचे आने के बाद यहाँ पे सबमिट का जो ऑप्शन है, इस सबमिट वाले ऑप्शन पे हमको क्लिक कर देना है। तो जैसे ही यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे जो प्रोफाइल अपडेट है वो रिकॉर्ड सफलतापूर्वक अपडेट हो जाएगा। यहाँ पे थोड़ा समय भी लग सकता है क्योंकि अभी उस सर्वर में कुछ प्रॉब्लम चल रही है जिसके कारण आपका वहाँ पे सबमिट नहीं होगा। थोड़ा सा आपको वेट कर लेना है, उसके बाद आपका वो प्रोफाइल अपडेट हो जाएगा। प्रोफाइल अपडेट होने के बाद हम लोग क्या करते हैं कि उस बच्चे का आधार वेरीफाई करेंगे। जैसे कि यहाँ पे उस बच्चे के नाम के ऊपर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद यहाँ पे जो वेरीफाई वाला ऑप्शन आप लोग देख रहे हैं, यहाँ से भी आप लोग वेरीफाई कर सकते हैं। और होम पेज पे जो आधार वेरीफाई का एक नया ऑप्शन जो जुड़ा है उस पे भी जाके आप लोग आधार वेरीफाई कर सकते हैं। तो चलिए यहाँ पे हम यहीं से इस बच्चे का आधार वेरीफाई करने जाते हैं। तो देखिए यहाँ पे अभी क्या प्रॉब्लम आ रही है। जैसा कि हमने वहाँ पे सारा डिटेल सही सही भर लिया है, फिर भी यहाँ पे उस बच्चे के माता का जो आधार नंबर दिखाना चाहिए वो आधार नंबर यहाँ पे नहीं दिखा रहा है। तो ये एक बड़ी प्रॉब्लम यहाँ पे कह सकते हैं। यहाँ पे एक प्रॉब्लम आ चुकी है। और यहाँ पे जैसे ही आप लोग वेरीफाई आधार वाले पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं वेरीफाई नहीं होगा। यहाँ पे ये स्थान जो है वो आधार वेरीफाई के लिए वहाँ पे प्रोफाइल अपडेट करने के बाद यहाँ पे आ जाता है, लेकिन यहाँ पे आ नहीं रहा है। तो एक समस्या हम लोग देख सकते हैं, इस प्रकार की समस्या आ रही है। आप किसी भी कैटेगरी में चले जाइए, जितने भी बच्चों की कैटेगरी है वहाँ पे आप लोग इस प्रकार से प्रोफाइल अपडेट करके आधार वेरीफाई करेंगे तो फिलहाल के लिए यहाँ पे आधार वेरीफाई नहीं हो रहा है। चलिए यहाँ पे हम फिर से उसके प्रोफाइल अपडेट में जाते हैं जिसका अभी अभी हमने आधार नंबर और डेट ऑफ बर्थ डाला है। तो यहाँ पे फिर से थ्री डॉट पे जाएंगे और यहाँ पे प्रोफाइल अपडेट पे क्लिक करेंगे। तो देखिए यहाँ पे क्या हो रहा है कि जो बच्चे के माता का आधार नंबर हमने डाला था वो यहाँ से फिर से हट चुका है। देख सकते हैं यहाँ पे हमने उस बच्चे के माता का आधार नंबर डाला था, डेट ऑफ बर्थ डाला था, तो यहाँ से वो हट चुका है। हम दो तीन बार ट्राई कर चुके हैं लेकिन प्रोफाइल अपडेट हो जा रहा है, लेकिन जो आधार वेरीफाई का ऑप्शन है वहाँ पे जाने के बाद आधार वेरीफाई नहीं हो पा रहा है। तो यहाँ पे इस प्रकार की प्रॉब्लम आप लोगों को देखने को मिल सकती है। यहाँ पे तीनों कैटेगरी में हम बारी बारी से चेक कर चुके हैं, लेकिन तीनों कैटेगरी में इसी प्रकार की प्रॉब्लम देखने को मिल रही है। तो देखिए आप लोगों को यहाँ पे घबराना नहीं है, जितने भी बच्चों का आप लोग आधार वेरीफाई कर चुके हैं तो काफ़ी अच्छा है, और जिनका भी आधार वेरीफाई नहीं हुआ है तो जल्द ही 14.3 का एक नया अपडेट आएगा जिसमें आप लोग यहाँ पे उस बच्चे का आधार वेरीफाई आसानी से कर सकते हैं। और हो सकता है कि सर्वर की प्रॉब्लम के कारण यहाँ पे आप लोगों को इस प्रकार की दिक्कत हो रही होगी, तो ये प्रॉब्लम भी आपकी एक से दो दिनों में ठीक हो जाएगी। तो बस आज के इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कर दीजिए।
तो अगर आप सभी आंगनबाड़ी बहनों को पोषण ट्रैकर ऐप से रिलेटेड कोई भी मन में सवाल या सुझाव हो तो आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिए, मैं उसका रिप्लाई देने की कोशिश ज़रूर करूंगा। तो मिलते हैं फिर किसी नए टॉपिक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए आप सभी का हमारे साथ इस वीडियो में बने रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।